सो हे गाईज, वेलकम टू स्टैडी स्किल सक्सेस, तिन गाईज एक नोटीस आया है एनमसी की तरफ से, यानि कि नेशनल मेडिकल कमिशन की तरफ से जो की गुड न्यूज है for all the neat aspirants, ठीक है, तो वीडियो काफी ज्यादा इंपोर्टन होने वाली है, बिकोज इस नोटीस में जो preparation अब तक हुई है, वो किस level तक हो चुकी है, यानि कि अब तक की मेरी preparation पर जो बाकी के aspirants है, उनमें मैं compete कर पा रहा हूँ या फिर नहीं, तो उसके लिए Unacademy आपके लिए worst opportunity लाई है, Unacademy combat के रूप में, जो कि इंडिया का largest competition रहने वाला है for the neat user 2021, इसमें क्या है, त जो कि 27 दिसंबर 2020 को सुबह 11 बजे आपको organize करवाया जाएगा Unacademy के learning app पर, और इसे सिर्फ और सिर्फ आप online ही attempt कर पाएंगे, बाकी के जितने भी aspirants होंगे, लाखों की संक्या में students ने यहां पर registration करवा रखा है, आप भी इसमें चाहें तो registration करवा सकते हैं, link मेंने description में से जाके, पूरी detail सुन लिए जिएगा, format क्या रहेगा, 28 questions पूछे जाएंगे, इन 28 questions के लिए 60 minutes का आपको time दिया जाएगा, 60 minutes में 28 questions आपको fill up करने होंगे, 4 sections में 7-7 questions के section होंगे, 4, इन sections में आपके questions जो है वो पूछे जाएंगे, ठीक है, इसके अलावा, इसमें अगर आ कुछ gift card दिया जाएंगे, इसके लावा, आपकी रहेंगा, अगर 4 से 50 की बीच आती है, तो 1000 का Amazon का gift card आपको, यहाँ पर free of cost मिलेगा, यानि कि, gift के रूप में आपको Amazon का एक voucher मिलेगा, 1000 रुपे का, यानि कि, सबसे पहले तो आप अपनी तयारी को परक सकते हैं, कि कि कित है, इस खतम होने के जस्ट बाद आपके इसका वीडियो solution मिल जाएगा, जो कि N-Academy के top educators आपको देने वाले है, इसके लिए जो salavus है, वो कुछ इस type का रहने वाला है, जिसका screenshot ले सकते हैं, और इसके according आप अपनी जो preparation है, इस test के लिए, इस combat के लिए कर सकते हैं, link registration का मै एक referral code का रूप में use करना है, जिससे कि आपको यहाँ पर entry मिल जाएगी, तो यह तो थी, इसकी details अब बात करते हैं, आज की हमारी वीडियो की good news क्या है, तो guys good news यह है, कि पहले MBBS और BDS courses में admission लेने की जो last date थी, टीक है, वो थी 31st of January 2020, 31st of December 2020, sorry, 31st of December 2020 last date थी, अब Supreme Court में ए notice लगाया गया है, Supreme Court को बोला गया है, कि इस date को थोड़ा extend किया जाए, और extend कि एतना किया जाए, कि इस date को 15 January 2021 कर दिया जाए, ठीक है, कि students को थोड़ा time मिल सके, तो इस date को 15 January 2021 कर दिया जाए, और good news यह है, कि 99% chances है कि यह date आपकी 15 January 2021 कर दी जाएगी, फिलाल की pandemic situation को देखत होए, ठीक है, अब यह 2021 होती है, तो इससे हमें क्या फायदा होगा, तो guys अब जितनी भी stay vacancies बगेरा चल रही है, stay vacancies की counselling चल रही है, जावी जितनी भी states की counselling चल रही है, उसके लिए students को इतना ज्यादा time नहीं दिया जा रहा है, क्यूंकि 31st last date है, तो जल्दी से जल्दी जो counselling के schedule से, counselling का जो procedure है, वो खतम करने के लगी हुई है, जितनी भी counselling boards है, तो अगर उनको extra time मिलेगा, तो वो अपनी जो vacancies है, अपनी जो counselling की process है, वो दिरे दिरे खतम करेंगे, तो students को थोड़ा extra time मिलेगा, students को extra time मिलेगा, तो पसंद के colleges choose करने में भी उन्हें extra time मिले जाए, and Supreme Court में लगाए गई है application, जैसे ही approval आता है, उसकी वीडियो भी आपको channel पर मिल जाएगी, तो अगर channel पर नहीं चाल को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर लेजएगा, साथी साथ इससे और medical education से लेटर जितनी भी important updates आएगे, उसके लेटर भी वीडियो आपको मिलती जरूर बताईएगा, अच्छी लगी तो वीडियो को like and share जरूर करिएगा, बाकि मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a next day.